के प्रेम ग्रंथ के पन्नों पर अपनी तकदीर तो जीरो
ये एक्टर अपनी तीसरी ही फिल्म से इतने लोकप्रिय हो गए थे कि उनके टॉयलेट में होने पर निर्माता निर्देशक टॉयलेट के बाहर खड़े होकर उन्हें अपनी फिल्म में लेने के लिए उनका इंतजार करते थे।
मत पूछ मेरे महबूब सनम, तुझे कितना प्यार।
उनके पिता एक ज्योतिषी थे और जब वे छोटे थे तभी उनके पिता ने भविष्यवाणी कर दी थी कि वो एक बहुत बड़ा नाम बनेंगे।
तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम।
लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि उन्हें पहली बार मॉडलिंग का ऑफर बस स्टॉप पर मिला था।
सुन ओ हसीना आजड़ वाली रे, सुन ओ हसीना।
फिर बेतहाशा सफलता के बाद एक बार वो एकदम से दिवालिया हो गए, लेकिन उन्होंने खुद को संभाला और समय से लड़ते हुए एक बार फिर से खड़े हो गए।
शुरू हो रही है प्रेम कहानी, प्यासी।
वो सबसे ज्यादा चर्चा में तब आए जब उनकी पत्नी का अफेयर उनसे सत्रह साल छोटे लड़के के साथ सामने आया।
चार दिनों दा प्यार और रब्बा बड़े लंबे।
नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपकी दोस्त और होस्ट स्तुति बात करने जा रही हूँ फिल्मों के जग्गू दादा यानी jackie shroff के बारे में, जिनका चौल के जग्गू दादा से मॉडल बनने और मॉडल से हीरो बनने तक का सफर खासा दिलचस्प है।
ओ रब्बा कोई तो बताए, ओ रब्बा।
वो जितना अपनी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर चर्चा में रहे, उतना ही अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी सुर्खियों में रहे। वो तब सबसे ज्यादा चर्चा में आए जब उनकी पत्नी का अफेयर उनसे सत्रह साल छोटे लड़के के साथ चल रहा था। इस वीडियो में jackie shroff के प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के बारे में जानेंगे और भी बहुत कुछ, तो आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, jackie shroff की जिंदगी कम फिल्मी नहीं रही। उनका जन्म एक फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन को मुंबई की चौल में हुआ था। उनके पिता काकू भाई श्रॉफ गुजराती थे और एस्ट्रोलॉजर थे, जबकि मां कजाकिस्तान की थी। जैकी की जिंदगी के इकतीस साल तीन बत्ती की चौल में ही गुजरे। jackie shroff के बड़े भाई उनसे सात साल बड़े थे। वो हमेशा चौल के लोगों की मदद के लिए तैयार रहते थे। उन्नीस सौ छिहत्तर में उनके बड़े भाई की मौत हो गई। एक दिन जैकी ने चौल में सुना कि कोई समुद्र में डूब रहा है। भीड़ हटाते हुए जब जैकी नजदीक पहुंचे तो देखा कि वो डूबने वाला व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि उनके बड़े भाई हैं। दस साल के जैकी ने बड़े भाई की तरफ तार फेंका, लेकिन वो तार भाई के हाथ से फिसल गया और जैकी की आंखों के सामने ही बड़ा भाई डूब गया। बड़े भाई की मौत से वो बुरी तरह से टूट गए। इसके बाद उन्होंने खुद भाई की जगह लेने का फैसला किया और पूरे चौल के लोगों की मदद करते रहे। घर में पहले ही पैसों की तंगी थी, ऐसे में पिता के लिए पढ़ाई का खर्च उठाना मुश्किल था। जब दसवीं के बाद घर वालों के पास पैसे नहीं बचे तो जैकी की मां ने अपनी साड़ियां और घर के बर्तन बेच दिए, जिससे वो पढ़ाई कर सकें। वो खुद भी कभी थिएटर के बाहर मूंगफली बेचते तो कभी फिल्मों के पोस्टर चिपकाते थे।
शुरुआत में वो ताज होटल में शेफ बनना चाहते थे, लेकिन उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि उनके पास आवश्यक योग्यता और डिग्री नहीं थी। बाद में उन्होंने एयर इंडिया फ़्लाइट अटेंडेंट के लिए अपनी किस्मत आजमाई, लेकिन वहाँ भी न्यूनतम शिक्षा की कमी के कारण क्वालिफाई नहीं कर सके। फिर एक दिन बस स्टैंड पर एक आदमी ने इनको देखा और कहा, मॉडलिंग करोगे क्या? जैकी ने सवाल के बदले सवाल पूछा, पैसा दोगे क्या? और इन दोनों के बीच हुई बातचीत ने चौल के मामूली लड़के को मशहूर मॉडल बना दिया। मॉडलिंग करते हुए जैकी की दोस्ती सुनील आनंद से हुई, जो कि devanand के बेटे हैं। जैकी ने एक दिन उनसे कहा कि मैं आपके डैडी से मिलना चाहता हूँ, मैं उनका बड़ा फ़ैन हूँ। जब जैकी devanand से मिलने पहुँचे तो उन्होंने कहा सुबह सुबह तुम्हारी तस्वीर देखी और शाम को तुम मेरे सामने खड़े हो, तुम्हें रोल ज़रूर दूँगा। jackie shroff को devanand की फ़िल्म में सेकंड लीड का रोल मिला। पंद्रह दिनों बाद devanand ने जैकी से कहा कि वो रोल मैंने मिथुन चक्रवर्ती को दिया है, मैं तुमको दूसरा रोल दूँगा। जैकी को शक्ति कपूर के चेले का रोल मिला। शुरुआत में काम अच्छे से नहीं कर पाए तो उन्हें खूब डांट पड़ी। वो फ़िल्म थी उन्नीस सौ बयासी की Swami Dada. इस फ़िल्म से पहले हालाँकि साल उन्नीस सौ तिहत्तर में जैकी ने फ़िल्म हीरा पन्ना में काम किया था।
जग्गू दादा की जगह लेना हो तो जरा मुँह धो के आना।
जग्गू को फोकट में दादा नहीं माना हमने मियाँ।
इस फ़िल्म में जैकी ने नकारात्मक भूमिका निभाई थी। इसके बाद उनकी फ़िल्म Swami Dada रिलीज़ हुई। इसके बाद सुभाष घई ने जैकी को हीरो के रूप में काम दिया। उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज़ हुई ये फ़िल्म ज़बरदस्त हिट रही और वो लाइमलाइट में आ गए। उस दौर में हर निर्माता और निर्देशक ये चाहता था कि जैकी उनकी फ़िल्म साइन कर लें।
मेरा Jaanoo है तू मेरा दिलबर है मेरी प्रेम।
आलम यह था कि जैकी अगर टॉयलेट में होते तो निर्माता निर्देशक टॉयलेट के बाहर खड़े हो जाते कि जैकी जब बाहर आएँगे तो उनको अपनी फ़िल्म में लेने के लिए उनका इंतज़ार कर लें।
कल तुम्हारी पिक्चर देखी कातिल। तुमने तो सबकी छुट्टी कर दी।
<laughs> ये तो मेरा पहला।
गरीबी और तंगहाली से फिल्मी दुनिया में आए jackie shroff कई फ़िल्मों में नज़र आने के बाद भी चौल में ही माँ के साथ रहते थे। उन्हें यहाँ बाथरूम जाने के लिए घंटों तक लाइन में खड़े रहना पड़ता था, क्योंकि पूरे चौल में सिर्फ़ तीन ही बाथरूम थे। कई बार तो ऐसा भी हुआ कि डायरेक्टर उनके इंतज़ार में कई घंटों तक चौल तो कभी बाथरूम के बाहर इंतज़ार करते। उनकी कुछ फ़िल्मों को उसी चौल में शूट किया गया था, जहाँ उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा गुजारा।
जाने दो मुझे। बाज़ार में औरतें बेचते हो तुम। तुम खूनी हो और मैं खूनी का भाई हूँ।
jackie shroff की लव लाइफ की बात करें तो जैकी ने आयशा से शादी करी है। जैकी और आयशा ने पहली बार एक दूसरे को तब देखा था जब आयशा सिर्फ़ तेरह साल की थी। वो अपनी स्कूल यूनिफॉर्म में स्कूल बस का इंतज़ार कर रही थी। टीनेज आयशा को देखते ही पहली ही नज़र में जैकी उन्हें अपना दिल दे बैठे। आयशा काफ़ी अमीर घराने से हैं, लेकिन जैकी का साधारण परिवार से होना उनके बीच दीवार खड़ा नहीं कर पाया। इसके बाद दोनों की मेल मुलाकातों का सिलसिला बढ़ा और दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे। लेकिन दोनों की लव स्टोरी में समस्या ये थी कि आयशा से मिलने से पहले ही जैकी की एक गर्लफ्रेंड थी, जो कि अमेरिका पढ़ाई करने गई थी। जब ये बात जैकी ने आयशा को बताई तो आयशा ने जैकी से उस लड़की को लेटर लिखने की इजाज़त मांगी।
आयशा ने उस लड़की को लेटर लिखा और उसे जैकी के साथ अपने रिश्ते के बारे में बताकर ये लिखा कि जब तुम वापस आ जाओगी तो हम दोनों जैकी से शादी कर लेंगे और बहनों की तरह रहेंगे। ये देखकर जैकी समझ गए कि आयशा उनसे बेहद मोहब्बत करती हैं। इसके बाद आयशा और जैकी ने उन्नीस सौ सत्तासी में शादी करके अपना घर बसा लिया। हालांकि आयशा की मां इसके लिए तैयार नहीं थी, लेकिन अपने जन्मदिन के दिन आयशा ने जैकी से शादी करके एक बड़ा घर छोड़ के जैकी के साथ चौल में शिफ्ट हो गई और सालों तक वे दोनों चौल में ही रहे। उनके दो बच्चे Tiger Shroff और Krishna श्रॉफ हैं। वो सबसे ज्यादा चर्चा में तब आए जब ये खबर आई कि उनकी पत्नी का अफेयर उन सत्रह साल छोटे लड़के साहिल के साथ है। चौंकाने वाली बात ये थी कि शॉर्ट टाइम एक्टर रहे साहिल ने खुद ये दावा किया कि उनका अफेयर jackie shroff की पत्नी आयशा श्रॉफ के साथ था। हालांकि आयशा ने अफेयर की खबरों का खंडन किया। दोनों के रिश्ते उस समय काफी खराब हो गए थे, लेकिन सूझबूझ से दोनों ने सुलझा लिए। jackie shroff बॉलीवुड के उन स्टार्स में से एक हैं जिन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में उतार और चढ़ाव दोनों देखा। उनकी हंसती खेलती जिंदगी में तब भूचाल आ गया जब jackie shroff और उनकी पत्नी आयशा श्रॉफ ने 2003 की फिल्म बूम को प्रोड्यूस कर दिया। इस फिल्म में दोनों ने अपनी जिंदगी की सारी जमा पूंजी लगा दी थी, लेकिन फिल्म बूम पूरी तरीके से पिट गई। बूम एक मल्टी स्टारर फिल्म थी। ये कैटरीना कैफ की पहली फिल्म थी। वहीं इसमें अमिताभ बच्चन, गुलशन ग्रोवर, जीनत अमान जैसी बड़ी स्टार कास्ट थी। फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर्स ने आखिरी समय में बैकआउट कर दिया और सारा नुकसान जैकी को हुआ। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप हुई और वो दिवालिया हो गए। गरीबी ऐसी आई कि घर का फर्नीचर, आर्ट वर्क और पूरा घर तक बिक गया। पैसों की तंगी के बीच उन्होंने अपने बच्चे को हर मुसीबत से बचाने की कोशिश की और उन्हें इससे दूर रखा। जितना ज्यादा हो सकता था उतना ज्यादा काम किया और अपना सारा कर्ज चुकाया ताकि वो अपने परिवार का नाम खराब होने से बचा सके। जैकी ने गरीबों के हित में बड़े काम किए, कई बच्चों का स्कूल में एडमिशन कराया, कई लोगों का इलाज करवाया। आज जैकी की बदौलत करीब सौ परिवारों का गुजारा होता है। जैकी ने अपने पुराने घर की जगह तीन बत्ती से पाली हिल स्थित घर के बीच वाले रास्ते में रहने वाले कई भिखारियों को अपना पर्सनल मोबाइल नंबर दे के रखा है। कई भिखारी उन्हें आज मदद के लिए कॉल करते हैं और जैकी उनको तुरंत मदद पहुंचाते हैं। स्टार बनने के बाद भी आज भी वो उस चॉल में जाकर रहते हैं। उनके बेटे Tiger Shroff भी एक लोकप्रिय एक्टर हैं। तो दोस्तों, आप jackie shroff के बारे में क्या कहना चाहते हैं? आपके पास jackie shroff से जुड़ी कोई और जानकारी हो तो अवश्य साझा करें। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों के बारे में जानी अनजानी जानकारियां लेकर हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार।